बम कैलोरी मीटर द्वारा जब हम आंतरी कूर्जा परिवर्तन की गढ़ना करते हैं तो सबसे पहले उस बम कैलोरी मीटर में हमने देखा कि जो देहन होता है तो देहन होते समय उस पदार्थ की मात्रा कितनी है उस BUM कैलोरी मीटर के लिए उश्मा धारिता का मान क्या है उस पदार्थ के लिए मोलर द्रवे मान क्या है तो ये सारी चीजें हमें पता होनी चाहिए तो इसके द्वारा हम कैसे गढ़ना कर सकते हैं इसके सुत्र को समझेंगे तो सबसे पहले हम लिखते हैं पदार्थ का भार यानि उस BUM कैलोरी मीटर में जिस पदार्थ का दहन होना है उस पदार्थ का भार इक्वल टू यहां डबलू ग्राम के लूप में लिखते हैं यहां पर पदार्थ का आणविक द्रवे मान बराबर है कैपिटल M कैलोरी मापी जो है उसकी उश्मा धारिता कैपिटल क्यू के रूप में ले रहे हैं इस प्रकार दहन होने से तापमान में जो वृध्धी है एक्वल टू डेल्टा टी तो इस सूत्र को हम किस प्रकार और आगे लिख सकते हैं अभिक्रिया में उत्पन उश्मा बराबर क्यू डेल्टा टी यहां पदार्थ के दहन से उत्पन उश्मा बराबर होगा क्यू इन्टू डेल्टा टी इन्टू एम अपॉन डबलू तो डेल्टा यू बराबर यानि इस पदार्थ के दहन से जो उत्पन उश्मा है उसको हम यहां लिख सकते हैं delta U equal to QV, क्योंकि जो स्थेर आयतन पर तंतरत्वारा जो आउशोशीत उश्मा है वह आंतरी कूर्जा परिवर्तन के बराबर होता है, तो QV equal to प्राप्थ हुआ Q into delta T into capital M upon W J, तो इतनी उश्मा हमें प्राप्थ होती है. यदि हम बम कैलोरी मीटर में उस पदार्थ को लेते हैं और उसका एक निश्चित द्रव्यमान हमने लिया, तो उस आधार पर कितनी आंतरी कूर्जा में परिवर्तन होगा, वह इस सुत्र के द्वारा हम ग्यात कर सकते हैं. यदि हमें डेल्टा यू का मान ग्यात है, तो हम डेल्टा एच बराबर डेल्टा यू प्लस डेल्टा एन आर्टी सुत्र की सहायता से डेल्टा एच की गड़ना भी कर सकते हैं. इसमें ऐसे दहन योगे पदार्थ को रखते हैं, जिसे फ्यूज वायर से जो की मैगनिशियम से बना होता है, इसे बैटरी के साथ जोडते हैं, बाहर से ऑक्सीजन गैस भेजा जाता है, बम में रखे इंधन के दहन में यह ऑक्सीजन गैस सहायक होता है, बम कॉपर कैलोरी मीटर के अंदर रखा होता है, जो कॉपर के लिड से ढखा है, कैलोरी मीटर एवं बम के बीच रखे, खाली स्थान में जल रखा होता है, इसमें यांतरिक विलोडक एवं थर्मा मीटर डला होता है, बम के अंदर इंधन रखा होता है, जिसका दहन किया जाना होता है, इंध का दहन होता है, बम में oxygen gas भेजा जाता है, 25 से 30 degree atmospheric pressure पर, यहां जो heat निकलती है, जिसमें जल का तापमान भी बढ़ता है, stirrer द्वारा तापमान को संतुलित किया जाता है, एवं बढ़े हुए तापमान को थर्मा मीटर की सहायता से नोट कर लिया जाता है, स्थिर दाप पर उश्मा परिवर्तन की गर्णा, यहां हम coffee cup calorimeter की बात करेंगे, यहां coffee cup calorimeter के द्वारा स्थिर दाप पर उश्मा परिवर्तन की गर्णा की जा सकती है, यह खुला होता है वायुमंडल की संपर्क में होता है, यह formed polystyrene cup है, यह आंशिक रूप से जल से भरा होता है, जिसका आयतन ग्यात होता है, इसमें stirrer या विलोडक एवं थर्मा मीटर लगा होता है, जो cup के lid से डला होता है, यहां हम यह देखते हैं कि स्थिर्दाप पर तंत्र द्वारा उश्मा ग्रहन की जाती है, यह उश्मा उच्सर्जित की जाती है, तो एंथल्पी परिवर्तन की गर्णा हम कैसे गर सकते हैं, तो यहां delta H बराबर QP होता है, यहां पर QP बराबर विशिष्ट उश्मा द्रवे मान है, जो की ग्राम में लिया गया है, और delta T ताप मान में परिवर्तन को दर्शाता है, जल की विशिष्ट उश्मा का मान है, 4.184 जूल प्रती केल्विन प्रती ग्राम, तो delta H जब हम कैल्कुलेट करेंगे, तो उसके लिए सूत्र होगा, delta H बराबर M गुणा जल पर तन्त्र में अभिकार को के मौलो की संख्या को दर्शाता है, तो इस प्रकार जब हम delta H की गणा कर लेते हैं, तो इस तेरदाब पर तन्तर द्वारा उश्मा कितनी ग्रेहन की जा रही है, या उच्टल जित की जा रही है, इस चीज की भी करना की जा सकती है, या हम केहें स्थेरदाप पर उश्मा परिवर्तन की गणना की जा सकती है चलिए अब हम बम कैलोरी मीटर आधारी एक प्रशन देख लेते हैं एक बम कैलोरी मीटर में NH2CN की अभिक्रिया डाइ ऑक्सीजन के साथ की गई एवं डेल्टा यू अनि आंत्री कूर्जा कमान माइनस 742.7 किलो जूल पर मोल पाया गया 298 कल्विन पर तो इस अभिक्रिया के लिए एंथेल्पी परिवर्तन ग्याद कीजिए NH2CN प्लस 3 बाइटू O2 इस एकवल टू N2 प्लस CO2 प्लस H2O यहाँ एंथेल्पी परिवर्तन हमें ग्याद करना है और यह आंत्री कूर्जा की वैल्यू दी हुई है डेल्टा यू इकवल टू माइनस 742.7 किलो जूल पर मोल डेल्टा एनजी एनजी यहाँ पर हम निकालेंगे जितने भी गैशियस मॉलिक्यूल होते हैं उसका अंतर हम करते हैं जो उत्पाद है उसके जितने भी गैशियस मॉलिक्यूल है और जो अभी कारक है उसके गैशियस मॉलिक्यूल का जो अंतर है वो हम डेल्टा एनजी के फॉर्म में लिखते हैं जब डेल्टा एनजी ग्याद करते हैं तो 2 माइनस 3 बाइटू इक्वल टू 1 बाइटू अब जो सूत्र है डेल्टा एज बराबर डेल्टा यू प्लस डेल्टा एनजी आर टी इसमें मान रखेंगे तो डेल्टा एज की वैल्यू हमें प्राप्त हो जाएगी तो डेल्टा यू की जगा पर माइनस 742.7 प्लस चुकी डेल्टा एनजी की वैल्यू 1 बाइ 2 है तो 1 बाइ 2 इन्टो आर कमान 8.314 इन्टो 10 तो दी पावर माइनस 3 इन्टो तेमपरेचर चुकी 298 कल्विन है तो इन्टो 298 इक्वल तो minus 741.5 kJ per mol